एक बार फिर मन्जूर एज़ किया और आउट राहिब आउट बहुत बड़ी काम्याभी यहां पे दिला चुके हैं मन्जूर राहिब आउट हो गए अब लोग देखरें मेरा यूटूब जेनल क्रेजी फॉर क्रिकेट तो अभी मीर स्पोर्ट्स ने यहां पे डास जीत के पहले बोलिंग का फैसलिया किया है मैच नमबर 13 में अब देखते हैं क्या होता है गांचा प्रेमिर लीग 2022 अब देखते हैं क्या होता है जेम फाटर के साथ मैच इला रह्मान रहीम गैंचा प्रेमिर लीग का तेरवा मैच जेम फाटर बा मुकाबला मीर स्पोर्ट्स आज अपनी बका की जंग लडेंगे आठ अवर का मैच मीर स्पोर्ट्स ने टास जीत के पहले बोलिंग का फैसला किया है तो अब आज जुके ओपनर रजा और दूसरे साथ है ऐए मनजुर अब देखते हैं क्या होता है असुद अला एक बजबर फिर ऑगेन के उठा दिया मनजुर पहला छक्का बीूटिफल शोट पहला च्छका लगाने में कामया जेम फाटर की तरफ से मनजुर अला एक बार फिर आए गेन के उठा दिया फैसल बाबा वाँ मौझूद है और आउट मन्जूर आउट हो जाएंगे अब देखता है यहाँ पर इंपाइर जा रहें तो क्या होता है यही थोड़ी देर में पता चलेगा फैसल बाबा वाँ मौझूद उस्टील खड़े हुएं इम्पायर का इशारा या भी यहां पे थोड़ी देर में देखेंगे तो मन्जूर आउट हो जाएंगे जी यहां मन्जूर आउट पहली वे के असद सखी को गेंड की पहला च्छका यहां पे लगा चुके हैं सखी ब्यूटुफल शॉर्ट छेरंस अब आ चुके शरीफ गेंडी पहली गेंड और स्वागत कर दिया च्छके के साथ रजा ब्यूटुफल शॉर्ट छेरंस शरीफ एक बार फिर आए गेंड की उटा दिया है बहुत ही हायर है गनी आ रहा है गेंड के नीचे और केज़ ड्रॉप कर चुके हैं गनी कैज ड्रॉप फोल्टास गेंड निकाल दिया लेक सेट पे छेरंस सखी आला शॉट एच गिया और राइप पकड़ नी सके गेंड पीछे वहाँ फिल्टर मुझूद है रोक नी पाये शायद वहाँ चौका हो जाए तो अभी देखेंगे चौका है या नहीं तो जिया चौका चरीप एक बार फिर उठा दिया है अब्दुलमजूद अब्दुलनभी और शामीर एकी रंस यहाँ शायद जिया हो गया दो अवर का एक्तिताम तो स्कोर बढ़ता हुआ समीर भाई से पूछेंगे अभी स्कोर कितना हुआ है बेयालीस स्कोर दो अवर में के लिए आ चुके हैं शामीर पहली गेंट फुल टास और पहली गेंट छेरंस के लिए बौंडरी के बाहर आज सकी शांदार खेल रहे हैं एक बार फिर गेंट करेंगे रजा को आए गेंट की सिलोट में चेरंस ब्यूटिफुल शॉट चका रजा दूसरा चका लगा चुके हैं यहां पर शामीर एक बार फिर सकी को गेंट की फुल टास बहुत हाई चली गया देखते हैं कौन केज करते हैं यहां पर तो कैज ड्राफ अब देखते हैं तो दोरन का इजाफ आया नोमान एक बार फिर आए गेंट की उठा दिया है वहां सद भी मौजूट और आउट सकी आउट हो गए इस वार अच्छी काम्याबी दिला चुके हैं यहां पर नोमान टीम को बहुत एक बार फिर रजा को गेंट की उठा दिया किसी फिल्डर के लिए चांस नहीं एक और च्छका ब्यूटुफुल सेंसुबल खेल रहें आज कुछ पिलेर आज आज नहीं सके हैं गनी एक बार फिर गेंट की लॉंच कर दिया स्ट्रेट फुल स्ट्रेट हीूज रजा ब्यूटुफ तीन च्छके लगातार गनी को हाई ट्रिक कर चुके हैं ओमाई गोड क्या हो रहा है आज जीमसी ग्राउंड गुल्सन मेमार नोमान रजा को गेंट की ब्यूटुफल शॉट लग तो रहा है अब देखते हैं कोई चांस नहीं है असद और शामीर देखते ही रहें च्छका बहुत है चुके हैं पांचवी गेंट के लिए तयार आई फुल्टास गेंट उठा दिया है शरीव वहां मुझूद है गेंट गुमेंगी यहां पे शरीव की अच्छी फिल्डिंग मगर नाकाम रहे एक और चौका एक शॉट की दूरी पे आई गेंट की लॉंच कर दिया आईसी शायद इसी चके के साथ अपना पचास पुरा किया रजा वेल बेटिंग बहुत ही आला आज पचास कंटीन्यू फॉम कंटीन्यू अच्छी बेटिंग करते हुए फरीद को आई गेंट की उठा दिया है हो सकता है फरीद का पहला चका जीयां फरीद फॉम में आ छे रंस देखने की जरुरत नहीं है छका एक और अब देखते हैं आखरी गेंट तुलना भी रजा को बाहर केंटी कोई फिल्डर नहीं है वहां पे चौका 26 रंस पे किया वर का एक्टिताम तो 132 पे पहुंच चुकी है साथ अवर में जेम फाइटर आए गेंट की उठा द पेले नंबर से आए हैं अब तक खड़े हैं संच्री के करीब तो लग रहे हैं भी देखें शांतार वेटिंग करने के बाद रजा नाटा उटा हैं तक्रीबन सव पिला से स्कोर कर चुके हैं आज तो यहां पे हो गया इनका एक्तिता टास जीता यहां बे मीर पेटिंग करने की दाव़त दी जेम फाइटर को तो जेम फाइटर यहां बे बना चुकी है 148 रंस का टारिट बहुत बड़ा टारिट। खड़ा कर दिया आज मीर स्पोर्ड के सामने अगर ये मैच मीर स्पोर्ट जीती है तो कुछ आगे चांस होगा अगर हारती है तो फिर उनका चांस ना होने के बराबर हो जाएंगे तो देखते हैं अभी क्या होता है कब अपनर आ चुके हैं नोमान और राहिब मन्जूर एक बार फिर गेन करेंगे राहिब को आए गेन की उठा दिया रजा मौजूद रोकी नहीं पाए पहला च्छका राहिब पहला च्छका लगाने में कामियाब एक बार फिर मन्जूर एच किया और आउट राहिब आउट बहुत बड़ी कामियाबी यहाँ पे दिला चुके हैं मन्जूर राहिब आउट हो गए क्या फिरी हिट बचा पाएंगी अब देखते हैं क्या होता है मन्जूर एक बार फिर गनी को फिरी हिट पे आए गेन की उठा दिया च्छेरंस होंगे जहिया च्छका ब्यूटिफुल शॉर्ट च्छेरंस एक बार फिर अली आए गेन की लॉंच कर दिया च्छका गनी दूसरा च्छका लगाने में कामियाब अली एक बार फिर गेन करेंगे नोमान को निकाल दिया एक्स्ट्रा कवर के उपर से चोका ब्यूटिफुल शॉर्ट अली एक बार फिर आए गेन की उठा दिया रजा वहां मौजूद सीधा रजा के हाथ में देखे आ गए जिया नोमान एक चोका लगाने के बाद आउट कप्तान मीर गेन की उठा दिया छेरंस प्रीट पे ब्यूटिफुल शॉर्ट मीर एक बार फिर सामना करेंगे गनी फुल टास लॉंच कर दिया है देखते हैं अब किस कहां पे लॉंच पहुंचता है चका है यहां चोका तो वहां छेरंस अब देखते हैं यहां पे तो चोका अच्छी फिल्डिंग अली की बहुत आपर में 99 रंस चाहिए मीर स्पोर्स को जीतने के लिए फिल्टास उठा दिया है वहां कैच आउट हो जाएंगे वहां पे अली मौजूद गनी आउट एक और नुक्सान मीर स्पोर्स को गनी आउट फरीद एक बार फिर गेन करेंगे फैसल बाबा को हाई गेन की उठा दिया है बहुत हाई चली गेन चेरंस पहला चका फैसल बाबा अली एक बार फिर मीर को गेन की उठा दिया चेरंस ब्यूटिफुल शोट मीर हार नहीं मान रहे हैं मैच अभी बाकिये मैच खतम नहीं हुआ है एक बार फिर मीर को आए गेन की बहुत ही धिल शाट वहां एक रन तो आ जाएगा दूसरे के लिए कोई तेजी नहीं देखा अब दो रन बन जाएंगे यहां पर जियां तो यहां पर आउट हो गए मीर रन आउट हो चुके मीर आखरी उमीद मीर स्पोर्ट्स की यहां पर दम तोड़ती हुई तो मीर आउट एक बार फिर यहां पर अली आए गेन की उठा दिया सिक्स रैंस अब्दिलनभी हीूज छ पर फिर अली आए गेन की रूम बनाया और गेन को खेल लिया वहां रजा मौजूद हैं तो चेरंस चका अब्दिलनभी एक और मैच खतम नहीं हुआ है अभी मैच अभी बाकिये तो चौके का इशारा आ रहा है वहां से तो चौका प्री गेंदे शायद सामना करेंगा अब कवर्स में बहुत तेज गेंद जाएगी दो फिल्डर पीछे हैं देखते हैं यहां पर तो ऐसे ही लग रहा है रोक नहीं पाएंगे दे चौका तो यहां पर होगी आवर का एक टिताम 25 रन आ चुके हैं इस अवर में रजा तीन अवर में 62 रन दरका 66 मीर स्पोर्स को रजा टेली गेंद फुल्टा निकाल दिया तेज शाट है फिल्डर के लिए कोई मोका नहीं चौका फैसल बाबा और अब्दिलनभी कमर कस चुके हैं आज जीत के लिए पूंचाना चाहते हैं अपनी टीम को एक बार फिर आए गेंद की निकाल दिया तेज शाट है फिल्डर बाबा को गेंद की क्रेकिंग शोट है फरीद मौजूद हैं रोक नहीं पाएं शायद चौका फीन चौके लगातार फैसल बाबा आज कुछ करके दिखा रहें टीम के लिए और फिर रजा अब्दिलनभी को निकाल दिया दोनों फिल्डरों के बीच में तो बोल है उप दे पीछे 25 45 असपोर एंए बारा के उद्व है गेंद करने के लिए तयार आये गेंद की लौच कर दिया फैसल बाबा आज फैसल बाबा का दिन है सआम्ने सकी मोजुद रोकने पाए ओ माइगोड यह बहुत ही तेज शाट फैसल बाबा का छे रंस बाबा अच्छा गए तीन तेरा फरीद एक बार फिर लॉंच कर दिया ओ माइगोड बाबा बाबा यह क्या कर रहें आपाज अच्छा गए बाबा ट्रिपुले पला बाबा बहुत जारहना खेल रहे आज मैज बड़ा यहां पर रुमांचिक हो चुका है एक अवर में 24 रंदर का रहें मीर स्पोर्स को अपनी यहां में टोनामेंट में रहने के लिए 24 रंदर करने होंगे इस्ट्राइक पाच चुके हैं फैसल बाबा अब देखते हैं किस अबडलनभी अब दो गेंदों में 19 रंस बहुत ही खतरनाक तो मैच का यहां पर हो गया एक्तिताम बहुत शांदार सव पिलस स्कोर किया रजा भाई मेरे साथ मौजूद हैं बहुत-बहुत मुबारक बात देंगी रजा भाई को अभी बात करेंगे आपको तो कितनी मैच क्या क्या आप जीते हैं अभी सब्सक्राइब बैस ठाफ लुक आपको खाएंगे मेंच की लिए बहुत आच्छी कारका दिए आप ने आज दिखाई मैच विनिंग कार दिए तो पड़ी मेरबारी तो मिलते हैं अग्ले वीडियो में लायक करें सब्सक्राब करें मेरे चैन